हेलो प्रेंड्स मेरे चैनल हैंड नीटिंग विद्ध निता में आपका बहुत बहुत स्वागत है आज यह मैंने बुलन स्मार्ट मैट बनाया है इसे हम पुजा रूम में वैसे नीचे अगर बैठके कुछ काम करना हो तो उसमें किसी चीज में भी इसको यूज कर सकते हैं इसमें मेरी 400 ग्रामून लगी है 400 ग्रामून में इसकी लंबाई चोड़ाई चोड़ाई में यह 22 इंच है और लंबाई में यह 28-39 इंच के करीब है इसे मैंने नौ नंबर की सलाई से बनाया है और तीन दिन लगेश को बनाने में 400 ग्राम भूल लगी है मेरे पास कुछ बची हुई थी और मोटी उन से हमारा मैट बनाती है हम निचे का तो अच्छा बनता है अगर हमारी पतलियोन है तो उसे हम डबल करेंगे और मोटी उन है तो वह सिंगल ही काम आएगी इसको कैसे बनाया इसके बारे में आप सारह आपको डिटेल से बताऊंगे यह बताने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को लाइक नहीं किया या सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले ये मैट के लिए मैं कई कलर यूज़ करूंगी अब ये बॉर्डर जो नीचे बॉर्डर किनारी बना रही हूं मैं साइड में किनारी सी उसके लिए सिरफ ये हम दोन कलर यूज़ करेंगी तो दो कलर से मैं फंदे डालते हैं हम इसमें मैं नीचे 100 फंदे बीच के और साइड में 10 फंदे किनारी के तो 110 फंदे डालोंगी तो हम ये डालते हैं कैसे डालते हैं इसको हमें डालना आपको दिखाती हूं लंबा रगा ले लेंगे क्योंकि हमने बंदर 10 फंदे डालने है नो नमबर की सलाई यूज़ करेंगे इसमें और कैसे फंदे डालने है वो हम बताएंगे एक बार ये लेकर और इसके उपर से जैसे बीच में से हम गाट बानते हैं नोट लगा लेंगे ये नोट लगा लिए ये देखिए इस तरह इसमें से डाल लेंगे सिंगल फंदे को इसमें से ले लेंगे एक और एक हमारा पहले नोट वाला हो गया था दो तीन चार पांच छे साथ आठ इसके बानते हैं इसको देखिए इसको ऐसे नोट इसको ऐसे लेंगे इसमें से दस ये इस तरह मैं वन हंडर्ड टैन फंदे डालूगी वन हंडर्ड टैन फंदे डाल लेतनी है पहले हम अब ये हमने ये देखिए वन हंडर्ड टैन फंदे डाल ली है अब हम इसे नो नमबर की सलाई में और दो सलाई उल्टी उल्टी पहला फंदा सिधा बना लेंगे दूसरा फंदा ये दो सलाई इस तरह हम उल्टी उल्टी बनाएंगे ये देखिए इस तरह हम उल्टा उल्टा बनाते हुए यह राइट साइड है हमारी राइट साइड से भी और लेफ्ट साइड से भी दौनों साइड से हम इसे उल्टा-उल्टा बना लेंगे तो यह मैं पहले दो सलाईआ निकाल लेती हूँ आगे थोड़ा समय जो डिजाइन बनाने के लिए किनारी बनाने के लिए जो डिसाइन डालूंगी वो मैं अभी आपको बता दूंगी तो हम दो सलाई बना लेते हैं यह देखिए अब हमने दो सलाई निकालने के बाद तीसरी सलाई राइट साइड पहला फंदा सिधा बना लेंगे दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नौ, और दस फंदे दस फंदे किनारी के जो हमने किनारी के लिए रखे हूँ है दस फंदो को बना लेंगे उसके बाद यहाँ पर दो का एक करेंगे पाँच फंदे, एक, दो, तीन, चार, पाँच फंदे उल्टे बना लेंगे अब यहाँ पर हम एक सिधा फंदा, दागा हमारा आगे ही रहेगा और फंदे को हम सिधा पंदा लेंगे, यानि कि जाली डल जाएगी दागा पिछे रहेगा फंदे को, या तो हम इसको दागे को ऐसे करके लपेश लपेटी ले लें तो यहाँ हम हमारी जाली पढ़ जाएगी और नई तो अगर हम दागा पिछे रखें, फंदे को उल्टा बना लें तो यहाँ भी हमारी जाली पढ़ जाती है एक, दो, तीन, चार, पांच, पांच फंदे उन्टे बना लिए, अब यहाँ पर हम तीन का एक करेंगे, फिर पांच फंदे, एक, दो, तीन, चार, पांच, अब यहाँ पर धगा आगे रहेगा, फंदा हम सिधा बनाएंगे, पीछे, जाली ड़ल गई, दागा पीछे रहेगा, फंदा आगे बनाएंगे, जाली डल गई, एक दो तीन चार पाँच फिर यहां पर तीन का एक करेंगे इस तरह हम पूरी सलाई में कम्पलीट करेंगे शुरू में यहां पर हमने दो का एक किया था तो लास्ट में भी दो का ही करेंगे चाए हम एक जाली डालें चाए दो का एक करेंगे एक ही करना है हमने इस तरह हम पूरी सलाई को कंप्लीट कर लेंगे उल्टी सलाई हमारी सारी उल्टी उल्टी आईगी अब ये देखिए हमने राइट साइड आ गए है चार सलाइया बना लिए दो सलाइया बीच में मैंने दूसरे कलर की बनाई है चार सलाइया और अब हम ये जो हमारा मेन कलर था उसमें आ गए है 10 फंदे हमने शुरू में रखे थे 3, 3, 6, 7, 8, 9, 10, 10 के 10 फंदे हमने ऐसे कैसे बना लिए अब यहाँ पर हम 2 का फिर 1 करेंगे फिर वही 5 1, 2, 3, और ये अब ये जाली वाला फंदा है इसे भी हम बना लेंगे यानि कि 5 फंदे हमारे टोटल यहां पर हो जाएंगे अब ये सिद्धा फंदा दिख रहा है उसी तरह दागा आगे रहेगा जाली हमारी सिद्धा हम बना लेंगे जाली दर जाएगी धागा पिछे रहेगा हम जाली को बना लेंगे एक दो तीन चार पंदे बना लेंगे अब ये बीच में हमारा तीन का एक है तो इसको हम तीन का एक करने है इस तरह हम पूरी सपल एक बार जाली आएगी एक बार तीन काई काईगा इस तरह हम बनाते हैं हम पाँच डालिया आभ एक दो तीसरी जाली हमारी डल रही है इस तरह मैं ये पांच जालियां डालूँगे, पांच जालि डालने के बाद फिर हम दूसरे कलर डिजाइन के लिए आ जाएंगे, ये हम सिर्फ किनारी किनारी में यूज बना रहे हैं, बीच में फिर मैं जैसा भी होगा, मैं आपको डिखाऊंगी, जिदे केस में मैंने जित रंगी उनने मिलाकर इसे हम बना रहे हैं, और भी अभी उपर रंग लगाने के लिए भी हमारे पास यहां पर और उन भी रखी हुई है, तो इसमें मेरी लगभग कम, लगभग इसमें हमारी 400 ग्राम, 4500 ग्राम उन के करीब लग जाती है, और ये सर्दियों में बिचाने के लिए बहुत गर्माईश रहती है, अब ये देखिए मैं इसमें, शुरू से आपको हम बताते हैं, हमने इसमें 100 पंदे डाल ले थे, 110, 110 पंदे डाल ले हैं, तो 10 पंदे तो मेरे इस साइड ये किनारी के रहेंगे, और 10 पंदे हमारे दोनों साइड किनारी किनारी के रह ज जाएंगे, बीच में हमारे बच जाते हैं, 110 में से हमने 20 निकाल दिये, तो हमारे पास बच जाते हैं, 90 पंदे, 90 पंदों से अब हमने ये एक, दो, तीन, चार, पांच, पांच कलर की पांच लिबियां बना रहे हैं, उपर भी एक, दो, तीन, चार, और ये पांच भी हच्म पांय हो यह में दाहे ही इंग वाद ये मरें एक एक यूष्ट के लिए थोड़ा है थो इसको हम और वार मैं बता देती है और नई डिबी शुरू करनी भी बताती हूँ, 18-18 फंदों से 18 फंदे पहले मैंने इसके बना लिए, फिर उल्टी साइड से, हम हमेशा इसको उल्टी साइड से जोड़ेंगे, उल्टा जब हम, पहले भी हमने कई बार जिक्त बताया है, कि अगर हम उल्टा उल्टा बना रहे हैं दस फंदे पहले ये बना लिए, फिर उसके बाद 18 फंदे हमने इस कलर के बनाई, फिर यहाँ पर नेक्स्ट कलर जोग लिए, 18 फंदे हमने इस कलर के बनाई, 18 फंदे हमने वाइट कलर से बनाई, 18 इसके, 18 इसके, और 10 फिर लास्ट में हमने किनारी के लिए बनाई है, पहल यहां वाइट कलर से बनाया है अब यहां पर यह ब्राउन कलर से तीन उल्टा देखें मेरा दागा आगे है पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, जौदा, पंदरा, सोला, सत्रा, अठारा, अठारा फंदे यह बना लिए दागे को इसको पीछे कर देंगे इसके नीचे से इसके नीचे से लपेटा देते हुए बाइट कलर आगया अब हमारा बाइट कलर को बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, जौदा, पंदरा, सोला, सत्रा, अठारा, अठारा फंदे बना लिए हमारी एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, दस लाइने यानि कि मैं एक, एक, डे, डे, कलर से बीस लाइने बना रही हूँ, बीस, अब इसको बनाने के बाद, अब हम दागे को पिछे करेंगे, इस दूसरे जो हम, नेक्स हमारा कलर है, उसको हम दागे को अगे ले आएंगे, उसको दबाटी, अब हम यहां पर, एक, अठारा हो जाएगा, यह देखे, पहले वाइट यहां था, फिर उसके बाद, बीस सलाइयों के बाद, फिर यह वाइट कलर यहां आ गया, अब इसके उपर वाइट कलर लग जाएगा, यह कलर हमारा खतम हो जाएगा, तो हम इस दागे को तोड़-ड़ के बाद में खराब नहीं करे दिया, फिर यह दागे को आगे किया, फिर यह हमारे, तीन यह जाएगा, ज्यादा फंदो का हम नहीं gap देंगे, तीन पंदे, पीछे दागा किया, वाइट का लपेटा दे दिया, एक, दो, तीन, फिर हमने वाइट का लपेटा दिया, दागे को आगे किया, एक, दो, तीन, क्योंकि हमने अब वाइट कलर इधर से शुरू करना है, इसलिए हम इसको लपेटा देते हुए आगे लेके आएंगे, क्यों वाइट तो यह ही रह जाएगा, इसलिए हम यहाँ पर लेके आएंगे, दो, तीन, अब यहाँ वाइट का फिर हम एक बार लपेटा दे अब हम यह जो किनारी वाला हमने कलर यूज किया हुआ है, इस कलर को लगाएगे, इस कलर को उपर ले आते हैं, अगे लाकर उल्टा उल्टे हैं, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, अभी हमने दस फंदे करने हैं, यहाँ पर इसको एक फंदे को यह देख यहाँ पर एक और इसी फंदे को दुबारा दो, दस फंदे होगे, इसको भी गटाते गटाते, यहाँ से हमने पहले गटाना शुरू किया, तो हमारे यहाँ पर एक हर साराइट साइड से हमने एक एक गटाया, एक लास्ट फंदे से पहले दो का एक किया, हमारे यहाँ पर गठती वे 5 रहेगे उसके बाद next फिर जब right side आई तो हम इदर से बढ़ाते बढ़ाते एक चले गए पांच से फिर हमने 10 कर लिए फिर अब next आएगी तो हम इदर इसको 5 कर रहेंगे गटाते गटाते एक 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 सलाई में हम एक एक फंदा गटाते चले जाएंगे और इस 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 और ये दस फंदे तो ये जो हमने किनारी वाला दागा है उसका अब ये जो वाइट वाला इधर था अब इसको वाइट वारी डिब्बी हमारी यहां पर आ जाएगी वाइट से वाइट से हम ये एक दो अब हमारा ये ये जो नीचे कलर था इस कलर का हमारा काम खतम हो गया काम खतम हो गया तो अभी में इसको यहां से कट कर देंगे यहां से हमने इसको कट कर दिया अब हम वाइट कलर से के उपर इसको लपेटा देते चले जाएंगे ताकि यह हमारा डिला नहीं हो ये ऐसे यह ऐसे इसको लपेटते जाएंगे अज जिस कलर का काम खतम हो गया उस कलर को हम हटा देंगे दुबारा जब भी जुदत पड़ेगी तो दुबारा फिर हम इसको बीच में से जोड़ते चले जाएंगे इस तरहां अभी आव इसके 18 फंदे कर लेती हूं मैं इस थ्री प्लाई की बूल है कई बारे सलाई में बुनते वे रह जाती है इसका एक दागा रह जाता है हमारे से अब यह हमारा वाइट कलर इधर आगे इसी तरह हम हर कलर को इस जिदर को भी हमने करना है अब इस वाइट के उपर हम इस कलर को लाएंगे यह जो ब्राउन कलर है वो हमारा अब वाइट के उपर आ जाएगा अब यह मैं राइट साइड से दिखाती हूँ यह देखो अब यह वाइट तो हमारा इदर आगया पहले यह वाला कलर इदर था फिर इसको हमने 20 सलाईयों के बाद इदर किया इस तरह यह वाइट वाला 20 सलाईयों बनाने के बाद अब हमने वाइट को इदर कर दिया अब यह जो ब्राउन वाला कलर है इसको वाइट के उपर ले आएंगे यहाँ पर हम अब इस कलर को जोड़ लेंगे और इस कलर से फिर 20 सलाईयों बनाते चले जाएंगे तो ये इस तरह हम और इस साइड में इस साइड में हम फंदो को वाइट को इधर ले जाएंगे ये वाइट वाला कलर इधर आ जाएगा ब्राउन वाला इधर आ जाएगा इसके बीच में हम यहाँ पर अब तीसरा कलर लगा लेंगे तो इस तरह मैं बनाती हूँ यह देखे अब हमारा यह हाफ पार्ट बन चुका है और इसकी लंबाई हमारी 15-16 इंच के करीब हो गई है यहां से देखे यहां से हमें 15 इंच हमारी यह लंबाई 15 इंच के हो गई हाफ बना है अब हम हाफ और बिल्कु सेम ऐसे ही डालते जाएंगे और बनाते चले जाएंगे यह देखे इसके लंबाई अब हमारी 13 इंच के करीब हो चुकी है इसे हम 13 इंच और तक एक लगब बनाऊंगी इसमें यह हमारी लंबाई इसकी मैंने पूरी कर दिये धाई पीट के करीब हो गई है इसकी लंबाई अब हम जैसे हमने नीचे किनारी बनाई है यह देखे नीचे मैंने शुरू में स्टार्टिंग में किनारी जो बनाई थी यह यह वली उसी तरह की किनारी इसमें अब उपर यह हमारी 12 सलाईयों की है दो चार छे यानि की 12 सलाईयों की किनारी है तो सेम किनारी हम यहाँ पर उपर भी बनाएंगे इसमें तो यह 12 सलाईयों मैं और बना लेती हूँ उसके बाद हम आपको बंद करके देए पूरा का पूरा फिर इसको हम बंद कर देंगे तो यह हमारा मैट समाल मैट बनकर तयार है इसे हम कहीं भी बैठते हैं दूप में बैठें बार सरतियों में या पूजा के लिए अगर हमें इसे यूज करें कहीं भी बैठके तो यह हमारे लिए सुन्दर लगता बना हुआ बूलन से यह देखिए हमारा मैट समाल मैट बनकर तयार हो चुका है मेरे बनाने का तरीका मेरे बताने का तरीका आपको कुछ भी अच्छा लगा हो कलर वगारा कुछ भी अच्छे लगते हो तो प्लेज मेरे चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें शेयर करें मेरी नेक्स विडियो तग बबाइ